और अब समाचार विस्तार से। Balasore ट्रेन हादसे पर रेलवे बोर्ड ने बड़ा फैसला लेते हुए हादसे की सीबीआई जांच की सिफारिश कर दी है और रेल मंत्री ने भी यही कहा है कि इस हादसे की तह तक जाना होगा, जिसके लिए सीबीआई जांच की बात कही गई है। रेलवे बोर्ड ने भी ये भी स्पष्ट किया है कि तीन ट्रेनों की टक्कर नहीं हुई है, बल्कि सिर्फ कोरोमंडल एक्सप्रेस ही दुर्घटना का शिकार हुई है। और कल की गई एक विस्तृत प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोर्ड ने इस हादसे के तमाम पहलुओं को सामने रखा और साथ ही इस हादसे पर उठाए सवाल पर भी रेलवे बोर्ड ने कहा कि प्रथम दृष्टया सिग्नल के कारण हो रही समस्या सामने नजर आती, आती है, लेकिन जब तक कि कमिश्नर ऑफ रेलवे सिक्योरिटी की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक कुछ भी कहना संभव नहीं है और अब सीबीआई जांच होगी।
ओडिशा के Balasore में हुए भीषण रेल हादसे को लेकर उठ रहे तमाम सवालों की स्थिति स्पष्ट करने के लिए रविवार को रेलवे बोर्ड ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर हादसे पर विस्तृत जानकारी दी। इस हादसे के पीछे क्या कारण रहा, इसे लेकर रेलवे बोर्ड की सदस्य ऑपरेशंस जया वर्मा सिन्हा ने कहा कि रेल मंत्री ने शुरुआती जांच में सिग्नलिंग के कारण हादसा होने के संकेत दिए हैं। हालांकि सुरक्षा आयुक्त की जांच पूरी होने के बाद ही पुख्ता जानकारी साझा की जाएगी। भारतीय रेल द्वारा स्पष्ट किया गया है कि स्टेशन पर इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग व्यवस्था का प्रयोग होता है और ये सिग्नलिंग का फेल सेफ सिस्टम है, लेकिन कोई भी मशीन फेल हो सकती है और ऐसी आशंका कभी भी हो सकती है।
प्राइमा फेसी सिग्नलिंग से लगता है कि कोई इशू रहा होगा, लेकिन वो प्राइमा फेसी है, उसको हम ऑथेंटिक नहीं मानेंगे। सी आर एस की इंक्वायरी के बाद ही हम आपको एक ऑथेंटिक जानकारी दे पाएंगे।
Balasore रेल हादसे को लेकर रेलवे बोर्ड ने कुछ अहम बिंदु सामने रखे हैं। प्रथम दृष्टया सिग्नलिंग में गड़बड़ी की वजह से हादसा हुआ। एक्सीडेंट तीन ट्रेनों का नहीं था, केवल एक ही ट्रेन कोरोमंडल एक्सप्रेस दुर्घटनाग्रस्त हुई। दुर्घटना के समय सिग्नल ग्रीन था। रेलगाड़ियां तय गति सीमा पर चल रही थी। कोरोमंडल एक्सप्रेस एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटे और यशवंतपुर एक्सप्रेस एक सौ छब्बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही थी। लूप लाइन में दो मालगाड़ियां खड़ी थी। दो मेन लाइन पर कुछ सेकंड की दूरी पर कोरोमंडल और यशवंतपुर एक्सप्रेस थी। हादसे का पूरा असर कोरोमंडल एक्सप्रेस पर हुआ। यशवंतपुर एक्सप्रेस के पिछले दो डिब्बे ही चपेट में आए थे। वहीं रेलवे की ओर से आम जन से इस बात का आह्वान किया गया है कि यदि हादसे में प्रियजन हैं तो किसी भी जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर एक तीन नौ पर कॉल करें। रेलवे के अधिकारी हर संभव मदद पहुंचाएंगे। हादसे में शामिल परिजनों के पहुंचने, रहने खाने और आवागमन की सुविधा दी जाएगी। वहीं ये भी कहा गया है कि हादसे के पीड़ितों के लिए मुआवजा राशि का वितरण जारी है। अब तक दो सौ पचासी मामलों में तीन करोड़ बाईस लाख से अधिक मुआवजा दिया जा चुका है।
जहां तक रेस्क्यू की बात करते हैं तो करेक्ट इन्फॉर्मेशन पैसेंजर्स तक जाना, क्योंकि सभी परेशान हैं अपने परिचितों के लिए कि वो सही है कि नहीं, किस हॉस्पिटल में है। इसके लिए यहाँ पर एक एक तीन नौ कॉल सेंटर है। यहाँ पर हमारे सौ से ज्यादा एग्जीक्यूटिव हैं जो कॉल्स रिसीव कर रहे हैं। ये सब कनेक्टेड हैं, जितनी भी रेलवे में हेल्पलाइन खुली हुई है, जितने कंट्रोल ऑफिस हैं, और हर शिकायतकर्ता का जो भी जिसका भी है नंबर नोट करके जब तक कि उसकी कंप्लेन रिजॉल्व नहीं हो जाती है तब तक ये यहीं रहेंगे।
हादसे की जांच कर रहे नोडल अधिकारी रेलवे सुरक्षा आयुक्त की ओर से जानकारी दी गई है कि पांच और छह जून सोमवार और मंगलवार को सुबह नौ बजे से साउथ इंस्टीट्यूट खड़गपुर में मामले की जांच को लेकर एक खुली बैठक की जाएगी और इस घटना से जुड़े सभी रेल कर्मचारी या आमजन जो अपना बयान देना चाहते हैं या कोई जानकारी साझा करना चाहते हैं वो उपस्थित हो सकते हैं। जहां एक ओर सरकार की ओर से राहत, जांच और इस मार्ग पर रेल यातायात बहाल करने के लिए गंभीर प्रयास किए जा रहे हैं, तो वहीं इस रेल हादसे पर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर रिटायर्ड जज की निगरानी में समयबद्ध तरीके से जांच कर दो महीने में रिपोर्ट सौंपने की मांग की गई है। याचिका में ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति रोकने के लिए और ऐसी घटनाओं से निपटने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दिशा निर्देश बनाने की मांग की गई है। साथ ही जांच समिति में तकनीकी विशेषज्ञों को शामिल करने की भी मांग की गई है।